hello dosto, अब कैसे हैं आप सभी? तो एक बार आपका फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel happy life with Anamika में। तो कुछ और नए tips and tricks आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ। बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट किया है और काफ़ी चीज़ों के बारे में पूछा है, तो आज उन्हीं की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर मैं आई हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की हमारी पहली ट्रिक है, तो जब भी कभी किसी चौड़े बर्तन में हम लोग कोई भी चीज़ खाते पीते हैं या उसमें कोई चीज़ रखते हैं और उसमें एक हम चम्मच लगा देते हैं और जब चम्मच को हम साइड से लगाते हैं तो वो इस तरीके से उसमें डूब जाती है, जिसको हमें हाथों से निकालना पड़ता है। अक्सर ये तब होता है जब हम बच्चों को जैसे दूध कॉर्नफ्लेक्स वगैरह देते हैं या कोई भी ऐसे चौड़े बर्तन में हम उनको खाने पीने की चीज़ें देते हैं तो उनकी चम्मच उसी में चली जाती है। तो अब इसके लिए हम लगाएंगे बहुत छोटी सी जुगाड़। तो हम लेंगे एक रबर बैंड और इसको हम चम्मच के ऊपरी वाले हिस्से में बांध देंगे। इसमें दो चार छः जितनी गांठ लग जाए उतनी गांठ हम इसमें लगा देंगे और इस तरीके से फिर हम इस चम्मच को जब इस बाउल में लगाएंगे तो आप देखेंगे ये चम्मच इसमें अटक जाएगी इस तरीके से, और ये बिल्कुल भी दूध के अंदर या कोई भी चीज़ है उसके अंदर बिल्कुल भी स्लिप होकर नहीं जाएगी। इस तरीके से आप इसको कितना भी घुमाइए, कितना भी हिलाइए, पर चम्मच अपनी जगह से नहीं हिलेगी। तो दोस्तों अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों जब भी किसी बड़े पतीले या भगोने वगैरह में हमें दूध छानना होता है और हम उसमें छन्नी लगाते हैं तो छन्नी छोटी पड़ जाती है और जब हम इसको पतीले में लगाते हैं तो ये अंदर की तरफ गिरती है। अब हमें इसे एक हाथ से पकड़ना होता है और दूसरे हाथ से हमें दूध वगैरह को डालना होता है, तो कभी-कभी दूध का गिरने का भी डर होता है। तो इसमें आप क्या कीजिए, आप लीजिए एक कोई भी चमचा या करछली वगैरह कुछ भी ले लीजिए, इसको इसमें बीच में लगाइए और इस तरीके से छन्नी को इसमें अटका दीजिए। तो देखिए आराम से इसमें छन्नी रख भी गई है, बिल्कुल भी अपनी जगह से नहीं हिलेगी। अगर आप इसको इस तरीके से साइड से लगाएंगे तो इसका गिरने का भी डर है, तो इसलिए इसको हमेशा बीच में लगाइए। तो बीच में इस तरीके से आप लगा के दूध वगैरह या कोई भी लिक्विड चीज़ है जिसको भी आप छानना चाहते हैं उसको आप इसमें डाल सकते हैं अपने हाथ से। तो अगर आपको ये ट्रिक पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ट्रिक्स पसंद आती हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बढ़ते अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अक्सर कई बार ऐसा होता है कि हम कोई सब्जी वगैरह बनाते हैं और जब हम आलू काटते हैं तो आलू हमारे ज़्यादा कट जाते हैं, पर अगर हम आलू को रख देंगे तो ये आलू काले पड़ जाएंगे। पर जिस तरीके से मैं आलूओं को रखती हूँ उस तरीके से आप रखेंगे तो आपके आलू खराब नहीं होंगे। तो जब भी आलू काटें, आलू को हमेशा पानी में काटें और इनको जब आपको रखना हो तो पानी में डाल के ही रखें। और इसमें आप डाल दें एक ढक्कन के करीब वाइट विनेगर, और वाइट विनेगर डालने के बाद आप इन्हें फ्रिज में ढक के रख दें। और उसके बाद आपको अगर इन्हें अगले दिन इस्तेमाल करना हो तो आप इन्हें अगले दिन इस्तेमाल करें, तो आलू ना ही खराब होंगे और ना ही आलू काले पड़ेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ एक ट्रिक मैं आपको और बताती हूँ। जब भी कभी आप कोई सब्जी वगैरह काटें और आपकी कई बार होता है ना हाथ कट जाते हैं या उंगलियों में कट लग जाता है, और उसके बाद जब हम काम करते हैं कुछ भी करते हैं तो हमारी उंगली में जलन होता है, पानी पड़ने पर लगता है। और अगर आपके पास बैंडेज है आप बैंडेज लगा लीजिए, उसके बाद काम करिए। और अगर आपके पास बैंडेज नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, आप ले लीजिए कोई भी फॉइल पेपर।
तो एल्यूमिनियम फाइल का हम एक टुकड़ा ले लेंगे और इसको जहाँ पर भी आपके चोट लगी है उंगली में, उस पर इसको इस तरीके से रैप कर लीजिए। पूरी उंगली को आप फॉयल पेपर से एकदम कवर कर लेंगे और एकदम टाइट इसको इस तरीके से दबा लेंगे। इससे आपकी, आप कोई भी काम आप करेंगे, आपकी उंगली में बिल्कुल भी तेल मसाला कुछ भी नहीं लगेगा, पानी वगैरह बिल्कुल नहीं लगेगा और ये एकदम बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगा। तो अगर आपके पास बैंडेज नहीं है तो इस तरीके से आप फॉयल पेपर लगाकर भी काम कर सकते हैं। आपकी उंगली में ना ही पानी जाएगा, ना ही कुछ लगेगा। तो फ्रेंड्स, अगर ट्रिक पसंद आई हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग दाल बनाते हैं और दाल में पानी ज़्यादा हो जाता है, फिर समझ नहीं आता है कि अब हम क्या करें। और बिगनर्स के साथ तो ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। अगर कहीं घर में कोई आ रहा है और दाल में पानी ज़्यादा हो गया है तो वो घबरा जाते हैं कि अब क्या करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, दाल को बिल्कुल भी टच मत करिए, ऐसे ही रख दीजिए। और उसके बाद दाल में से जो ऊपर ऊपर उसका पानी निकल आएगा उसको आप एक अलग बाउल में निकाल दीजिए। इस तरीके से देखिए, मेरी दाल में भी आज पानी थोड़ा ज़्यादा हो गया था तो मैंने सोचा ये ट्रिक मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो इस तरीके से हम इसका जितना भी पानी आपको एक्स्ट्रा लग रहा है आप उतना पानी इसको निकाल दीजिए। अब इस निकले हुए पानी को आपको फेंकना नहीं है, इसका बहुत चीज़ों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप कोई रसे की सब्जी बना रहे हैं आप उसमें डाल सकते हैं, आप आटा गूंथ रहे हैं तो आप उसमें डाल सकते हैं। बस हाँ ये है कि आपकी रोटियां थोड़ी सी पीली हो जाएंगी, और नहीं है तो इसमें घी डालकर आप इसको इसी तरीके से पी सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों I hope आपको ये ट्रिक भी पसंद आई हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों जब भी हमें सैलेड काटना होता है और हम टमाटर का इस्तेमाल करते हैं, तो जब भी हम टमाटर काटते हैं तो टमाटर इस तरीके से दब जाते हैं और सैलेड काटते समय इनके सही से शेप नहीं आते हैं। घर में खाने के लिए तो ये ठीक है, पर कभी कोई घर में गेस्ट आ जाता है और हमें तब सैलेड काटना होता है तो जो प्रेजेंटेशन है वो अच्छा नहीं लगता है। तो अब जब भी आपको सैलेड के लिए टमाटर काटने हैं, कैसे भी टमाटर हैं, आप उन्हें आइस वाटर में डाल दीजिए। एकदम चिल्ड पानी होना चाहिए, एकदम ठंडा पानी। इसमें एक ट्रे के करीब मैंने बर्फ़ डाली है और अब मैं डालूंगी एक चम्मच के करीब नमक। तो बस इस तरीके से हम इस पानी को रख देंगे और इसमें टमाटर को पाँच से दस मिनट के लिए आप डले रहने दीजिए। जब मतलब इतना हो कि टमाटर जब हम टच करें तो एकदम बर्फ़ जैसे ठंडे हो जाएं टमाटर, तब हम इनका इस्तेमाल करेंगे। तो दस मिनट हो चुके हैं और अब हम टमाटर को निकाल के अच्छी तरीके से इसको पोंछ लेंगे और उसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो इसको कट करने के लिए भी मैं आपको एक टेक्निक बताती हूँ कि किस तरीके से हम इसे काटें कि इसकी एकदम परफेक्ट स्लाइस बने। इसके लिए वैसे जो टमाटर लंबा वाला आता है ना, उसका आप इस्तेमाल करें सैलेड के लिए तो वो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि इन टमाटर में बीजे बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि सैलेड के लिए सही नहीं रहते हैं। तो इसमें हम टमाटर के एक साइड से लगा देंगे फॉक और फॉक को हम थोड़ा सा अंदर की तरफ डाल देंगे और उसके बाद फिर हम नाइफ से इसकी जो बीच में जो स्पेस है ना, उसमें हम नाइफ रख के फिर इसको हम कट करेंगे। तो इससे आप देखेंगे कि जो टमाटर की स्लाइस है वो एकदम ही परफेक्ट कटेंगी। और आइस वाटर में डले होने की वजह से ये टमाटर भी एकदम टाइट हो चुका है, जिससे ये आराम से कट रहा है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसकी ये स्लाइस कटी हुई हैं और सारी ही स्लाइस जो हैं वो एक ही साइज़ में आई हैं, तो ना ही थोड़ी भी मोटी है ना कोई पतली है। बस ये होता है कि इन टमाटर में थोड़े बीजे ज़्यादा होते हैं, जिस वजह से ये टमाटर हमें सैलेड में कच्चे नहीं खाने चाहिए। तो दोस्तों आई होप आपको ये ट्रिक पसंद आई हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों का मेरे पास कमेंट आया है, दालों को किस तरीके से हम स्टोर करके रखें जिससे कि वो ख़राब ना हो जाएं। सभी लोगों ने अलग-अलग तरीके से कमेंट किए हैं, अलग-अलग दालों के बारे में पूछा है। तो आज मैं आपकी ये सारी ही प्रॉब्लम सॉल्व करूंगी। दोस्तों आपको किसी भी दाल को स्टोर करना हो, अरहर की दाल हुई, मूंग की दाल हुई, छोले हैं, राजमा हैं, उसको आप जब भी स्टोर करके घर में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में रखते हैं तो हमेशा उसमें कुछ तेजपात के पत्ते या खड़ी लाल मिर्च, आप इन दोनों को ही साथ में डाल सकते हैं। या हमारे किचन में जितने भी खड़े गरम मसाले हैं उन सभी का इस्तेमाल भी आप दालों में कर सकते हैं। मेरे पास अनाज में गेहूं वगैरह घर पर नहीं है जिससे मैं आपको दिखाती, पर अगर आपके पास गेहूं है और उसको भी आप लंबे समय तक के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप उसमें भी तेजपात के पत्ते डाल सकते हैं या नीम के पत्ते आप डालकर अनाज को भी स्टोर कर सकते हैं जो गेहूं होता है उसमें। अगर चावल है तो चावल में भी आप तेजपात के पत्ते और लाल मिर्च को डाल सकते हैं, जिससे चावल भी खराब नहीं होगा, बिल्कुल उसमें कीड़े वगैरह नहीं लगेंगे। लौंग, दालचीनी, आप इनका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किचन के ही कुछ ऐसे मसाले हैं जिनका आप इस्तेमाल उन्हीं की चीज़ों को सही रखने के लिए कर सकते हैं। मैंने आपको पहले एक ट्रिक में बताया था कि छोले और राजमा में मैंने फॉइल पेपर की गोलियां डाली थी। तो ये देखिए अभी भी मेरे इसमें राजमा में पड़ी हुई हैं इस तरह की गोलियां, और इसमें मैंने तेजपात का पत्ता और लाल मिर्च भी डाल दी है, जिससे ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। और वैसे मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सामान लेती नहीं हूँ, पर बहुत से लोग हैं जो ज़्यादा क्वांटिटी में सामान लेते हैं और उन्हें स्टोर करने में प्रॉब्लम होती है। तो फ्रेंड्स आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। आया हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन सी ट्रिक आपको पसंद आई है। तो चलिए जल्द ही मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.